HIMACHAL प्रदेश में पिछले 24 घंटों से लगातार भारी बारिश के चलते भारी तबाही देखने को मिली है। HIMACHAL प्रदेश के लाहौल स्पीति की बात करें तो यहां बादल फटने से 10 लोग नाले की चपेट में आए हैं और अभी तक 7 लोगों को रिकवर किया जा चुका है। उसके अलावा 3 जवान जो बीआरओ के बताए जा रहे हैं वो अभी तक मिसिंग है। इसके अलावा कुल्लू ज़िला में भी 3 लोग बाढ़ आने के चलते नाले की चपेट में आए हैं, उनका अभी तक कोई सुराग नहीं लग पाया है। हालांकि चंबा ज़िला में भी एक व्यक्ति जेसीबी का परिचालक बताया जा रहा है, वो भी नाले की चपेट में आया था, उसकी डेड बॉडी को रिकवर कर लिया गया है। 24 घंटों की बात करें तो 24 घंटों में HIMACHAL प्रदेश में अभी तक 14 लोगों की मौत हो चुकी है और अभी तक लगातार जिला प्रशासन को भी ये निर्देश दिए जा रहे हैं कि वो अपने अपने इलाकों में लोगों को सचेत करें कि वो लोग कहीं भी ना जाएं, क्योंकि भारी बारिश का मौसम है और लगातार पहाड़ों से लैंडस्लाइड हो रहा है और इसके अलावा रास्ते भी टूट रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये बारिश तबाही लेके आई है। हालांकि आज HIMACHAL प्रदेश में ऑरेंज अलर्ट जारी करते हुए कहा है कि भारी बारिश हो सकती है। उसके अलावा अगर पूरे मानसून की बात करें तो पूरे मानसून में HIMACHAL प्रदेश में 202 लोगों की मौत हो चुकी है, चाहे वो नदी में बहने से या पहाड़ टूटने से या बस एक्सीडेंट से। कुल मिलाकर देखा जाए तो मानसून के मौसम में HIMACHAL प्रदेश में 202 लोग मौत का ग्रास बन चुके हैं। उसके अलावा सरकार लगातार प्रयास कर रही है कि लोग भारी बारिश में कहीं आए जाएं ना, क्योंकि इस बारिश के मौसम में नुकसान अधिक हो रहा है। HIMACHAL प्रदेश की बात करें तो HIMACHAL प्रदेश में अभी तक 387 के आसपास संपर्क मार्ग भारी बारिश के चलते बंद हुए हैं। उसके अलावा 3 राष्ट्रीय राजमार्ग भी बंद हो चुके हैं, जिनको खोलने का प्रयास पीडब्ल्यूडी विभाग और राष्ट्रीय अथॉरिटी कर रही है। इसके अलावा 5 पुल भी इसकी चपेट में आए हैं जो टूट चुके हैं। तो कुल मिलाकर इस भारी बारिश के चलते और खासकर मानसून के मौसम में HIMACHAL प्रदेश में भारी तबाही देखने को मिली है और HIMACHAL प्रदेश सरकार को नुकसान भी झेलना पड़ा है। चंबा से News24 के लिए मंजूर पठान की रिपोर्ट।